हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। कम समय में कुछ अच्छा और टेस्टी नाश्ता बनाना चाहते हैं तो आप यह नाश्ता बना सकते हैं। इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी मूंग की दाल को तीन से चार घंटे भिगो दिया था। उसी के साथ हमने मूंगफली को भी भिगो दिया था। तीन चम्मच इसे हमने ग्राइंडर जार में डाल दिया है। अदरक, मूंगफली और हरी मिर्च को भी डाल देंगे। पहले हम ऐसे ही पीस लेंगे। तो देखिए ये हमने पीस लिया है। अब यहाँ पे हमने एक कटोरी सूजी को डाल दिया है। इसे भी हमने पीस लिया है। एक बोल में हम निकाल लेंगे। अगर आपको लगे तो एक दो चम्मच पानी डाल सकते हैं। तो इसे हमने बोल में निकाल लिया है। जार में थोड़ा सा पानी डालकर बोल में डाल दिया है। अब यहाँ पे हमने आलू को छील लिया है। ये मोटा वाला ग्रेटर लिया है हमने। इससे आलू को ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पे हमने दो आलूओं को ग्रेट किया है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें कुछ हम मसाले डाल लेते हैं। एक टीस्पून चाट मसाला, स्वाद के अनुसार लाल मिर्च और यहाँ पे हमने धनिया डाल दिया है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे ढक कर हम पाँच मिनट रेस्ट दे देंगे। तो दस मिनट हो गया है, हम बैटर को देख लेते हैं। तो देखिए बैटर थोड़ा सा थिक हो गया है, गाढ़ा हो गया, हमें ऐसा ही चाहिए था। इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक पहले ना डालें, इस बात का ध्यान रखें। यहाँ पे हमने एक प्याज को बारीक काट लिया था, इसको भी डाल के मिक्स कर दिया है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुँच सके। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है और इसमें हम दो चम्मच ऑयल डाल देंगे, उसे हल्का सा गर्म कर लेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच भर के इस तरह से बैटर को डाल देंगे, बस थोड़ा सा फैला देंगे इस तरह से। शेप आप अपने मन चाहे आकार का देख सकते हैं। अब हमने गैस की फ्लेम लो टू मीडियम कर दी है और देखिए इस तरह से हमने पलट दिया है। अलट पलट कर हमने क्रिस्पी होने तक इसे सेक लिया है। इसी तरह से हमने दूसरा बना लिया है। तो देखिए इस तरह से हम फिर से आपको बना के दिखा रहे हैं। इसमें हमने चीज़ डाला है। चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है, बच्चों को बहुत पसंद होता है, इसलिए हमने इसमें चीज़ का यूज़ किया है। थोड़ा सा बैटर ऊपर से डाल देंगे इस तरह से। जब नीचे से अच्छे से सिक जाएगा तो इसे हम पलट लेंगे। तो इसे अलट पलट कर क्रिस्पी होने तक इसे भी सेक लेंगे। आप एक बार नाश्ता बना के ज़रूर देखना, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। हम आपको तोड़ के भी दिखा दें कि अंदर से ये कितना सॉफ्ट है। देखिए। Thanks for watching, take care, bye.